दोस्तो Facebook हो चुका है डाउन, ये आप अगर इस्तमाल करने जाएं, आप अब ट्राइ भी कर सकते हैं, Facebook अगर आप यूज़ करने जाएंगे तो Facebook डाउन हो चुका है, किसी में on ही नहीं हो रहा है, अगर किसी में हो भी रहा है, तो उसका जो password है, वो login कर लिए बोल रहा है, या incorrect बोल रहा है, तो जो Facebook है वो अभी डाउन हो चुका है, I think जल्द से जल्द इसको fix कर लेगा Facebook, आपको चलिए तुमें दिखा भी देता हूँ live की जो Facebook है वो login नहीं हो रहा है, सिस्टम पे भी, मैं आपको दिखाता हूँ यह वीडियो, आप वीडियो देखिए पहले, देख सकते हैं आपकी Facebook, sorry, यहाँ पे दिखा देता हूँ मैं आपको तक तक, यह भी open हो रहा है न, तो यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, जैसे कि मैं Facebook login करने का प्रयास कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे अपना account खुल लेता हूँ, Facebook, यहाँ पे जब मैं login मारता हूँ, आप देख सकते हो, कि यह मेरा page है, sorry, account है, इसको मैं login करता हूँ, और यहाँ पे मैं password अगर डालता हूँ, और login बोल रहा हूँ, तो यहाँ पे login नहीं हो रहा है, ठीक है, बोल रहा है कि your password is incorrect, यानि कि जो password है वो गलत है, जबकि ऐसा नहीं है, मेरा password सही है, है न, तो Facebook अभी जो down है, हो सकता है, Google भी कुछ टाइम पहले down हुआ था, वैसे ही Facebook का भी server down हुआ होगा, no doubt जल्दी ही fix कर लेंगे, no doubt जल्दी ही fix कर लेगा, Facebook इसको, no doubt Facebook भी इसको जल्दी से fix कर लेगा, क्योंकि एक बार आपको याद हो तो, एक बार आपको याद हो तो Google भी down हुआ था, तो यह कुछ maintenance के काम चलते रहते हैं, इसके वज़े से problem आता है, आपको डरने की जूर्द नहीं है, दो-चार मेरे मित्र हैं, जो मेरे को call में किये हैं, और वो बता भी रहे हैं कि मेरा Facebook login नहीं हो रहा है, वैसे ही problem आपको भी देखने को मिल रहा होगा, तो आपको डरने की आउशक्ता नहीं है, उम्मीद ये है कि जो Facebook है जल्द से जल्दी fix हो जाएगा, आपको डरने की आउशक्ता नहीं है, आपका ID, Password सब कुछ सही है, आपको डरने की आउशक्ता नहीं है, जल्दी से जल्दी ही Facebook इसको recover कर लेगा, और आपके जो ID, Password पुराने थे वही login होगे, I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को like, subscribe and share जरूर करें,